नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। महामारी का रूप ले चुके कोरोना वायरस को लेकर डी एम ने जागरूक रहने की कही बात, जनता कर्फ्यू का पालन करने के दिए निर्देश। कोरोना संदिग्धों पर नजर रखने के लिए मायागंज अस्पताल में बढ़ाई गई सुरक्षा, अधीक्षक ने कहा सौ बेड का होगा आइसोलेशन वार्ड। सात सातिर अपराधियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, हथियार हुआ बरामद, सिटी एस पी ने दी जानकारी। सुअरों के बाद पक्षियों के मौत का सिलसिला हुआ शुरू, बर्ड फ्लू की आशंका से सहमे लोग। और सब्जी की आड़ में शराब की तस्करी करने वाले दो तस्कर चढ़ा पुलिस के हत्थे, भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद। अब खबरें विस्तार से। महामारी का रूप ले चुके कोरोना वायरस को लेकर जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने शनिवार को समीक्षा भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में डी एम ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा रविवार को जनता कर्फ्यू का आह्वान किया गया है और इसे लोगों के सहयोग से पूरा किया जा सकता है। डी एम ने कहा कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए सबसे महत्वपूर्ण जागरूकता है और बाहर से आने वाले रेल यात्रियों की जांच के लिए bhagalpur स्टेशन पर डॉक्टर्स की टीम बनाई गई है, जिससे दूसरे स्टेट से आने वाले सभी यात्रियों की जांच डॉक्टर कर सकें और किसी भी यात्री में कोरोना के लक्षण पाए जाने पर उसे आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया जा सके। डी एम ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए शहरी क्षेत्र के अलावा ग्रामीण क्षेत्र में भी माइकिंग के माध्यम से प्रचार प्रसार किया जा रहा है। पी एच सी में चार गाड़ियों की व्यवस्था की गई है, जिससे ग्रामीण क्षेत्रों में प्रचार प्रसार किया जा सके। डी एम ने कहा कि इकतीस मार्च तक bhagalpur आने वाली एवं यहां से खुलने वाली सभी बसों के परिचालन पर पूरी तरह से रोक रहेगी। साथ ही डी एम ने कहा कि जेल में या उसके आसपास पब्लिक गैदरिंग को रोकने के लिए मुलाकातों को बंद करने पर विचार किया जा रहा है। साथ ही नए मामले में पकड़े गए कैदी की पूरी जांच के बाद ही उसे जेल के अंदर भेजा जाएगा। कैदी में यदि कोरोना के कोई भी लक्षण पाए जाएंगे तो उसे आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट किया जाएगा। बैठक में होटल, बैंक्वेट हॉल एवं रेस्टोरेंट बंद करने का निर्देश दिया गया है। डी एम ने कहा कि मायागंज अस्पताल एवं सदर अस्पताल में कोरोना वायरस को लेकर कुल एक सौ बीस बेड तैयार किए गए हैं। इसके अलावा डी एम ने कई और महत्वपूर्ण जानकारी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय अस्पताल से कोरोना वायरस के संदिग्ध मरीजों के भागने के बाद आइसोलेशन वार्ड की सुविधा बढ़ा दी गई है। अस्पताल में आइसोलेशन वार्ड के बाहर जिलाधिकारी प्रणब कुमार के निर्देश पर दंडाधिकारी के साथ पुलिस बलों की तैनाती की गई है, ताकि कोई संदिग्ध मरीज छिपकर अस्पताल से बाहर न जा सके।
वहीं शनिवार को जे L N M C H में आधा दर्जन से अधिक मरीजों की जांच की गई, जिसके बाद डॉक्टरों की टीम ने मरीजों को घर में ही आइसोलेटेड होकर रहने का परामर्श दिया। बता दें कि मायागंज अस्पताल में अब तक सोलह संदिग्ध मरीजों की जांच हो चुकी है। वहीं bhagalpur वासियों के लिए राहत की खबर यह है कि एक भी मरीज में कोरोना वायरस होने की पुष्टि नहीं हुई है। इधर मायागंज अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर रामचरित्र मंडल ने कहा कि नोवल कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए अस्पताल में एक सौ बेड का आइसोलेशन वार्ड बनाया जा रहा है। साथ ही सामान्य सर्जरी पर तत्काल रोक लगा दी गई है। अधीक्षक ने कहा कि पांच ओ पी डी सेवा को बंद रखने का निर्देश दिया गया है ताकि अनावश्यक भीड़ से बचा जा सके। वहीं देश में तेजी से फैल रहे कोरोना वायरस को लेकर मायागंज अस्पताल के मानसिक रोग विभाग के एच ओ डी डॉक्टर अशोक कुमार भगत ने कहा कि कोरोना से लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। साथ ही डॉक्टर भगत ने कोरोना वायरस को लेकर सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही भ्रामक खबर से बचने की बात कही।
कोरोना के लिए अभी जो आइसोलेशन वार्ड दस बेड का है उसको हम लोग सौ बेड का करने जा रहे हैं। एम सी एच का जो नया बिल्डिंग बना है उसी में हम कोरोना वायरस वार्ड शिफ्ट कर रहे हैं। और कोरोना वायरस के लिए जितनी भी दवाएं हैं सरकार द्वारा निर्धारित वो हमारे पास उपलब्ध है। मेजर सर्जरी का जो था, जो रूटीन सर्जरी है, वो ऑपरेशन बंद करवा दिया गया है। सिर्फ इमरजेंसी काम अभी चल रहा है।
मेरी लोगों से ये अपील है कि जो आप लोग जो सोशल मीडिया पे पेपर में जो देखते हैं कि कोरोना वायरस ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, ये करेगा वो करेगा, तो इसमें अनावश्यक तनाव में आने की आवश्यकता नहीं है। आपको जो सावधानियां बतलाई गई हैं उसका पालन करें। खासकर हमारे बिहार और उस पर से भी bhagalpur में अभी तक एक भी केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। और आपको जो इसको सोच करके नींद उड़ जा रही है, घबराहट हो रहा है, धड़कन हो रहा है, इसे एकदम घबराने की आवश्यकता नहीं है। तत्काल आपको आप लोगों से अपील है कि यथासंभव आप अपने घर के अंदर रहें, बिना अनावश्यक भीड़ भाड़ वाली जगह पर नहीं जाएं। ज़रूरत पड़े तो जो सावधानी बतलाई गई है, बार बार हाथ धोना, मास्क का इस्तेमाल करना, बातचीत करने में एक मीटर की दूरी रखना, इस सब का आप पालन करें और अपने आप को स्वस्थ और सुरक्षित रखें।
bhagalpur एस एस पी आशीष भारती के निर्देश पर चलाए जा रहे समकालीन छापेमारी अभियान के दौरान पुलिस ने चार अपराधी को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए अपराधियों के पास से पुलिस ने हथियार एवं गोलियां भी बरामद की है। शनिवार को सिटी एस पी सुशांत कुमार सरोज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पकड़े गए अपराधियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी। सिटी एस पी ने कहा कि रात्रि गश्ती के दौरान मधुसूदनपुर पुलिस ने अपराध की योजना बनाते हुए राघोपुर टीकर निवासी पवन यादव को हथियार के साथ दबोच लिया। उन्होंने कहा कि पवन यादव का आपराधिक इतिहास रहा है। वहीं शुक्रवार की शाम jagdishpur के बलवाचक इलाके में महिला से रुपए की झपटमारी कर भाग रहे दो अपराधी को वाहन चेकिंग अभियान के दौरान गिरफ्तार कर लिया गया है। पकड़े गए अपराधी मिथुन कुमार एवं शुभम कुमार के पास से लूटे गए ग्यारह हजार रुपए, ए टी एम कार्ड, दो मोबाइल, सिम और बाइक बरामद किया गया है। सिटी एस पी ने कहा कि सभी अपराधियों ने घटना में अपनी संलिप्तता स्वीकार कर ली है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिटी डी एस पी राजवंश सिंह एवं D S P law and order Nisar Ahmad मौजूद थे।
देखिए, कल का दिन bhagalpur से अच्छा दिन था।
सीनियर साहब के निर्देश पर पूरे जिले में वाहन चेकिंग चल रही थी। तो मैं आपको बता रहा हूँ बारी बारी से। तो वाहन चेकिंग क्रम में ही हमारे साथ थाना पहाड़ी ऑन रोड थे, तो jagdishpur में एक सूचना मिली कि बलुआ चक के पास एक महिला ए टी एम से पैसा निकाली थी, उसका दो अपराधी या तीन अपराधी पैसा छीन के भाग गया। सूचना मिलते ही थाना पहाड़ी jagdishpur और बाईपास थाना पहाड़ी दोनों उसी एरिया में मोबाइल थे, वाहन चेकिंग कर रहे थे। एक ने पीछा किया, फिर बाईपास जहाँ पर चेकिंग लगाए हुए थे वहाँ दो की गिरफ्तारी हुई। उनके आदि सर्च किया गया, उनके सर्चिंग में जो लूटा हुआ पैसा था उसके अलावा उसके बाद ए टी एम मिला है और कई ए टी एम कार्ड सब मिला है, वो सीज किया गया। उसके बाद दूसरा घटना करना पड़ा है,
इसमें कितने लोगों की गिरफ्तारी हुई?
इसमें दो की गिरफ्तारी हुई है, एक भाग गया है, उसका भी नाम आ गया है, उसे जल्दी गिरफ्तार कर लेंगे। मधुसूदनपुर में का अपराधी है मन्ना यादव, वो भी बेल पर छूट के आया है, उसकी कई शिकायतें मिल रही थी। कल रात में भी एक चावल व्यवसायी को उठा करके उसके साथ मारपीट किया गया, उसे पैसा लेने के बाद जानकारी मिली, केस भी दर्ज हुआ है। तो पुलिस उसी के तलाश में थी। तो उसे एक और था आ, साथी था, शागिर्द था रुपेश यादव, रेड के क्रम में उसकी गिरफ्तारी हुई, उसके पास से बम मिला। फिर उसके निशानदेही पे दूसरा रेड हुआ मधुसूदनपुर में, जहां पर कि मन्ना यादव पनाह लेता था, छिपता था। वहां जब रेड किया तो वहां से भी एक की गिरफ्तारी हुई और कट्टा और गोली का बरामद हुआ।
नाथनगर पुलिस ने आपत्तिजनक अवस्था में एक महिला समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए आरोपियों के पास से पुलिस ने एक मास्केट और उन्नीस जिंदा कारतूस बरामद किया है। बताया जा रहा है कि शुक्रवार की रात दो बजे गश्ती पर निकली नाथनगर पुलिस ने दोगच्छी एन एच अस्सी के किनारे खड़ी संदिग्ध कार को देखा, जिसके बाद पुलिस कार के समीप पहुंची तो कार के अंदर पांच व्यक्ति को एक महिला के साथ आपत्तिजनक स्थिति में देखा, जिसके बाद पुलिस ने सभी को हिरासत में लेने का प्रयास किया। इसी दौरान मौका देखकर दो आरोपी फरार हो गया। पकड़े गए तीनों आरोपियों की पहचान नाथनगर निवासी नटवर शाह, भीमकित्ता निवासी धीरज कुमार और खंजरपुर निवासी गोलू कुमार के रूप में हुई है। वहीं पीपरपांती और खगड़िया के दो आरोपी फरार हो गए। कार में तलाशी के दौरान बेल्ट में लगी उन्नीस गोलियां और एक बड़ा हथियार बरामद हुआ है। C T S P Sushant Kumar Saroj ने कहा कि पकड़े गए तीनों अपराधी किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की फिराक में था, जिसके मंसूबों को पुलिस ने नाकाम कर दिया। वहीं दोनों फरार आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी अभियान चला रही है।
अब तीसरा केस ये है तीसरा केस ये है कि जो अधिकारी थे, एक सूचना मिली कुछ अपराधी दो गज ये बैद आगे जो जगह है वहाँ पे कुछ अपराधी जमा हुए, इकट्ठा हुए हैं। तो उसी पे थाना प्रभारी गए और डी एस पी सिटी को जानकारी मिलने पर उनका टीम में बनाया गया था, नेतृत्व में टीम बनाई गई थी। तो फिर घेराबंदी किया गया। घेराबंदी क्रम में नीचे जो गृह स्वामी का घर था, नीचे पूरे कार लगी हुई थी और कार में अवैध काम वहाँ हो रहा था, उसे गिरफ्तारी की गई है। उसके निशानदेही घर का छापामारी किया गया, वहाँ से एक और अपराधी की गिरफ्तारी हुई और वहाँ से दो नाली बंदूक था, एक कट्टा था और कई गोली बरामद हुआ।
bhagalpur में पिछले दस दिनों से विभिन्न इलाकों में पाँच सौ से अधिक सुअरों की मौत होने के बाद जहां लोगों में संक्रमण फैलने का खतरा बढ़ गया है, वहीं शनिवार को वार्ड नंबर सत्ताईस के मायागंज इलाके में एक दर्जन से अधिक देसी मुर्गी मरने के बाद स्वाइन फ्लू की आशंका से लोग सहम गए हैं। जिले भर में लगातार कौवा, कबूतर, मुर्गी और कुत्ते मृत पाए जा रहे हैं, जिसके कारण बर्ड फ्लू की आशंका बढ़ गई है। वहीं अचानक आई बीमारी को रोकने में पशुपालन विभाग असमर्थ दिख रहा है। जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर शंभूनाथ झा ने कहा कि शहरी क्षेत्र में मुर्गी क्यों मर रही है, इसकी जांच कराई जा रही है। इधर सुअरों की मौत से इलाके में संक्रमण न फैले, इसको लेकर डी एम प्रणब कुमार के निर्देश पर नगर निगम प्रशासन की ओर से फॉगिंग और केमिकल का छिड़काव कराया जा रहा है। शनिवार को नगर निगम की व्यवस्था पर नाराजगी जाहिर करते हुए वार्ड नंबर छब्बीस के पार्षद पति संजय कुमार तांती और वार्ड संख्या सत्ताईस के पार्षद उमर चांद ने क्या कहा, आप खुद सुन लें।
व्यवस्था तो चूना ब्लीचिंग उपलब्ध कराया गया है, मगर केमिकल जो दिया जा रहा है, केमिकल में ऐसा हमको नहीं बुझा रहा है कि सही केमिकल हो। उसमें तो लगता है बद अथी खुशबू जो होना चाहिए उस उस तरह का कोई तरह का नहीं बुझा रहा, लगता है सरल घोल करके के लगा। फिर भी हम मैंने मांग किया है कि केमिकल हमको दो लीटर का कम से कम दिया जाए, जो हम डोर टू डोर जो है उसको छिड़काव अपने से देख रेख में करवाएं।
वार्ड के आसपास में बहुत ज़्यादा सुअर मर गया है और उसके लिए हम तेरह तारीख को सब पदाधिकारी को चिट्ठी लिख करके दिए, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। नगर निगम से यहाँ तक कि नवंबर महीना से मेरा ऑटो टिपर खराब है और वो साफ सफाई नहीं होते हुए ऑटो टिपर आज तक मुहैया नहीं है। शुक्रवार को जोनल किसी तरह ऑटो टिपर उपलब्ध कराता है, इससे अंदाजा लगाइए। और लेटर आया है कि सातों दिन चौबीस घंटा सफाई होगा। जो सफाई कर्मी है उसको कितना चिट्ठी देने पे कल मास्क उपलब्ध हुआ है। और चूना ब्लीचिंग भी अभी तक नहीं आया, लोग आ रहे हैं चूना ब्लीचिंग है। और एक पचहत्तर एम एल का केमिकल आया, वो सोलह सत्रह घर में वो केमिकल आज का आज खत्म हो गया।
वहीं नगर निगम के स्वास्थ्य शाखा प्रभारी मोहम्मद रेहान ने दावा किया कि सुअरों की मौत के बाद संक्रमण रोकने के लिए नगर निगम की ओर से पर्याप्त व्यवस्था की गई है।
आज निगम के द्वारा सारे वार्ड में चूना ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव कराया गया और केमिकल मिला करके उसका नाली नाली में मकान को सैनिटाइज किया गया। और इसी क्रम में जो है वार्ड नंबर छब्बीस में जो लगातार काम हम लोग कर रहे हैं, आज सारे बिल्डिंग को जो है सैनिटाइज किया जा रहा है, पानी में लाइजोल मिला करके और केमिकल वगैरह मिला करके सारे बिल्डिंग को कर किया जा रहा है जहाँ जहाँ अफेक्टेड एरिया है।
अवैध शराब तस्करों के खिलाफ लगातार अभियान चलाए जाने के बाद भी शराब तस्करी का धंधा थमने का नाम नहीं ले रहा है। बांकाबौसी पुलिस ने सब्जी की आड़ में शराब की तस्करी कर रहे दो युवक को भारी मात्रा में विदेशी शराब के साथ दबोच लिया है।
बौंसी थाना अध्यक्ष राजेश कुमार यादव ने बताया कि झारखंड से भारी मात्रा में शराब की खेप बिहार लाए जाने की सूचना मिली थी, जिसके बाद भैलजोर चेक पोस्ट के समीप झारखंड की ओर से आ रही पिकअप वैन को रोककर तलाशी ली गई। इस दौरान पुलिस ने वैन से सब्जी के नीचे छुपा कर रखे अठारह सौ इकहत्तर बोतल शराब बरामद किया। साथ ही वैन से दो तस्कर को भी गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार तस्करों ने बताया कि दुमका से शराब की खरीदारी कर नवगछिया ले जाया जा रहा था। तस्करों ने बताया कि पिकअप वैन को एक ऑल्टो सवार स्कॉट कर रहा था। तलाशी के दौरान ऑल्टो चालक पुलिस को देखते ही फरार हो गया। फिलहाल पुलिस ने दोनों तस्करों को जेल भेज दिया है। वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
बड़े शहरों के तर्ज पर विश्व स्तरीय पढ़ाई की सुविधा नाथनगर के दरियापुर सजौर में पहली बार Sant Paul's Academy C B S E curriculum nursery से क्लास एट तक की पढ़ाई। Campus covered by C C T V, smart classrooms for e learning, fully equipped infirmary, community outreach programs एवं बच्चों के सर्वांगीण विकास के लिए अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस Sant Paul's Academy, Dariyapur, Sajaur, Nathnagar, Bhagalpur. Admission helpline number seven two eight zero zero eight two seven one two. Admission is going on.
Break के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। नवगछिया में हत्याओं का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। शनिवार की दोपहर खरीक थाना क्षेत्र के तेलघी गांव में पूर्व विधायक कुमार शैलेंद्र के घर के समीप अमित राय की अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी। घटना में युवक की मौत मौके पर ही हो गई। घटना को मृतक के चचेरे भाई पवन राय के पुत्र सुमित राय ने अंजाम दिया है। गोली मारने के बाद आरोपी सुमित मौके से फरार हो गया। इधर खरीक थाना को हत्या की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे पुलिसकर्मियों ने घायल को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना को लेकर खरीक थाना पुलिस ने बताया कि आरोपी सुमित राय सनकी मिजाज का है, जिसने जमीन विवाद को लेकर हत्या की घटना को अंजाम दिया है। फिलहाल हत्या से पूरे गांव में दहशत का माहौल है। वहीं पुलिस जल्द ही अपराधियों को गिरफ्तार करने का दावा कर रही है। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए रेल मंत्रालय के निर्देश पर रविवार को देश भर में ट्रेनों के परिचालन पर पूरी तरह रोक रहेगी। इसका असर bhagalpur से खुलने वाली सभी ट्रेनों पर होगा। रेल अधिकारियों के अनुसार bhagalpur से खुलने वाली सभी ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। शनिवार को bhagalpur रेलवे स्टेशन परिसर एवं प्लेटफॉर्म पर आम दिनों की अपेक्षा काफी कम यात्रियों का आवागमन देखा गया। इस दौरान काफी यात्री अपने बचाव एवं सुरक्षा का ध्यान रखते हुए मास्क का प्रयोग करते दिखे और खासकर युवा वर्ग अधिक जागरूक दिखाई दिए। प्लेटफॉर्म नंबर एक को छोड़कर अन्य सभी प्लेटफॉर्म पर सन्नाटा पसरा रहा।
कोरोना के कहर को देखते हुए जहां लोगों में जागरूकता देखी जा रही है, वहीं क्यूल में चल रहे रूट रिले इंटरलॉकिंग के कार्य को लेकर bhagalpur होकर चलने वाली कई ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है, जिससे यात्रियों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। एक ओर जहां आर आर आई वर्क के कारण यात्रियों का आवागमन बाधित है, वहीं कोरोना महामारी के कारण भी रेल यात्रियों में खौफ का माहौल है। गौरतलब है कि bhagalpur से चलने वाली Bhagalpur Danapur intercity, Sahebganj Danapur intercity, Farakka express, Sealdah Varanasi express, Sealdah Delhi express समेत कई एक्सप्रेस एवं पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन दो अप्रैल तक रद्द कर दिया गया है, जबकि विक्रमशिला एक्सप्रेस समेत कई ट्रेनों का रूट परिवर्तन कर Munger होकर चलाया जा रहा है। नोवल कोरोना वायरस से बचाव के लिए सावधानी बरतने की जरूरत है। तेजी से फैल रहे संक्रमण से बचाव के लिए देश में जनता कर्फ्यू तक की अपील की गई है। वहीं पुलिस महकमे में भी कोरोना वायरस को लेकर विशेष सावधानी बरती जा रही है। bhagalpur एस एस पी आशीष भारती के निर्देश पर पुलिस कार्यालय में आने वाले सभी कर्मचारी और फरियादियों को हैंडवॉश और सैनिटाइज करने का निर्देश दिया गया है। शनिवार को एस एस पी कार्यालय, इसाकचक थाना, कोतवाली थाना, ततारपुर थाना समेत जिले भर के सभी थानों में पुलिसकर्मियों ने लोगों को हैंडवॉश कराया और खुद सैनिटाइज होकर कार्य किया। इधर कोरोना से लड़ाई में जनप्रतिनिधि भी काफी सतर्क दिख रहे हैं। नगर विधायक अजीत शर्मा अपने आवास पर मिलने जुलने वाले सभी लोगों से दूरी बनाकर बैठने की अपील करते दिखे। विधायक ने कई वार्ड पार्षद और आम लोगों को सैनिटाइज और हैंडवॉश कराकर कोरोना से घबराने के बजाय लड़ने की बात कही। वहीं विधायक ने लगातार सुअरों और पंछियों की हो रही मौत पर कहा कि निगम प्रशासन व्यवस्था के नाम पर केवल खानापूर्ति करने में जुटा है। विधायक ने कहा कि उन्होंने खुद के फंड से संक्रमण की चपेट में आ चुके वार्डों में ब्लीचिंग पाउडर और केमिकल भेज दिया है। मौके पर पार्षद संजय सिन्हा, मोहम्मद असगर अली समेत कई जनप्रतिनिधि मौजूद थे।
क्योंकि मैं इसलिए नहीं कि मैं डाल रहा हूँ तो आप कीजिए, ये सिस्टम आप दूसरे से के साथ भी करिए ताकि ये कोरोना वायरस यहाँ नहीं फैले। दूसरा, दूरी पर देख रहे सबको मैंने बोला कि मेरे यहाँ जो मिलने वाले आते हैं तीन फीट दूरी बना के बैठिए। और रहा कि सुअर की बात, सुअर से स्वाइन फ्लू फैलना फैल रहा है एक्चुअली बीमारी, वही बहुत खतरनाक बीमारी है। तो मैंने उस दिन कहा था कि मैं अगर नगर निगम से भी आग्रह किया देने के लिए, वो पता नहीं खाली खाना पूर्ति करता, तो मैंने ब्लीचिंग खरीद के मैं भेजने का काम शुरू किया हूँ। जहाँ जहाँ सुअर मर रहे हैं, नहीं भी मर रहे हैं, जहाँ सुअर सुअर लोग पाल रहे हैं, तो उनका रोजी रोटी है, उनका रोजगार है, गरीब लोग हैं, उनके यहाँ सब जगह भेजने का काम कर रहे हैं। वार्ड पार्षदों को बुला रहे हैं, वो यहाँ से ले जाके अपने वार्ड में बांटेंगे।
जिला विधिक सेवा प्राधिकार की ओर से bhagalpur व्यवहार न्यायालय परिसर में शनिवार को जिला एवं सत्र न्यायाधीश अरविंद कुमार पांडे के नेतृत्व में कोरोना वायरस के लक्षण एवं बचाव को लेकर जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में जिला जज ए के पांडे ने कोरोना से बचाव से संबंधित जानकारी दी और न्यायिक पदाधिकारियों एवं वकीलों से लोगों को जागरूक करने की अपील की।
जिला जज ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए साफ सफाई रखने, भीड़ भाड़ वाले इलाके से बचने और अधिक से अधिक घर के अंदर रहने की अपील की। जिला जज ने पत्रकारों से भी आसपास के लोगों को जागरूक करने की बात कही। इस दौरान doctor Hemshankar Sharma, doctor Shantanu Ghosh, doctor Mahesh Kumar, doctor Rajiv Sinha समेत कई चिकित्सकों ने भी न्यायिक पदाधिकारी, अधिवक्ताओं एवं लोगों को कोरोना वायरस के बारे में जानकारी दी। वहीं Puranmal Bajoria teacher training college में प्राचार्य डॉक्टर अजीत कुमार पांडे की अध्यक्षता में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए विचार गोष्ठी आयोजित की गई। कॉलेज प्रशासन की ओर से मोहनपुर गांव में कोरोना को लेकर जागरूकता अभियान चलाया गया। इस दौरान लोगों को जनता कर्फ्यू को सफल बनाने और कोरोना वायरस से बचने के लिए जागरूक किया गया एवं सरकार द्वारा जारी किए गए गाइडलाइन का पालन करने की अपील की गई। साथ ही हैंडवॉश, साबुन एवं मास्क का वितरण कर सुरक्षा संबंधित बातों की जानकारी दी गई। कोरोना वायरस के कहर से पूरी दुनिया प्रभावित है और इस महामारी की चपेट में आने से दुनिया भर में हजारों लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना के कहर को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार की सुबह सात बजे से रात्रि के नौ बजे तक जनता कर्फ्यू का आह्वान किया है। इसको लेकर bhagalpur के व्यवसायी भी काफी सजग हैं। व्यवसायियों ने पीएम के इस आग्रह का समर्थन करते हुए रविवार को पूरे दिन सभी प्रतिष्ठानों को बंद कर घर में रहने का फैसला किया है। शनिवार को Eastern Bihar Chamber of Commerce and Industries के नेतृत्व में textile merchant chamber of commerce, mobile विक्रेता संघ, स्वर्णकार संघ बिहार, प्रादेशिक मारवाड़ी सम्मेलन, मारवाड़ी युवा मंच, medical and drug association, machinery dealer association की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। कॉन्फ्रेंस में chamber of commerce and industries के अध्यक्ष अशोक भिवानीवाला ने कहा कि तेईस एवं चौबीस मार्च को bhagalpur के व्यवसायियों ने कोरोना वायरस से बचाव को लेकर अपने प्रतिष्ठान को बंद रखने का निर्णय लिया है। उन्होंने कहा कि इमरजेंसी सेवा छोड़कर सभी प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। साथ ही कहा कि bhagalpur गौशाला की ओर से जरूरतमंदों को होममेड सैनिटाइजर भी उपलब्ध कराया जाएगा। उप महापौर राजेश वर्मा ने कहा कि नगर निगम व्यवसायियों के इस निर्णय के साथ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मारवाड़ी युवा मंच के अश्वनी जोशी मोंटी ने कहा कि सबको एकजुट होकर काम करना आवश्यक है। मौके पर गिरधारी केजरीवाल, श्रवण बाजोरिया, अजीत शरद सलारपुरिया, जॉनी संथालिया एवं अभिषेक जैन समेत शहर के कई व्यवसायी संगठन के प्रतिनिधि मौजूद थे।
वायरस की जो विश्वव्यापी महामारी का अंदेशा आ गया है और इस संदेश से हम सभी दहशत में हैं, भारतवासी दहशत में हैं, भय में डरे हुए हैं। ऐसी स्थिति में बहुत ज़रूरी है कि सबों का सुरक्षा का ख्याल रखा जाए और इन सुरक्षा को देखते हुए हमारे प्रधानमंत्री जी ने जो निवेदन किया है कि बाईस मार्च को सुबह सात बजे से रात के नौ बजे तक हम लोग जनता कर्फ्यू अपने आप पर लगा लें और हम लोग अपने आप को आइसोलेट करें, अपने घरों में बंद रहें ताकि हम लोग संक्रमण से बचें। Eastern Bihar chamber of commerce अपने सहयोगी संस्था textile merchant chamber of commerce एवं अन्य संस्थाओं के साथ में मारवाड़ी युवा मंच, बिहार प्रादेशिक मारवाड़ी सम्मेलन, drug association, Bhagalpur mechanic dealers association इत्यादि के साथ में और स्वर्णकार संघ के साथ में, मोबाइल विक्रेता संघ के साथ में आज एक सभा किया और हम लोगों ने ये निर्णय लिया है कि हम अपने व्यवसायियों से ये आग्रह करें कि बाईस तारीख को तो हम लोग समर्थन कर ही रहे हैं प्रधानमंत्री जी के साथ, लेकिन बाईस तारीख के बाद इसी को लगातार तेईस तारीख और चौबीस तारीख मंगलवार को मंगलवार तक शाम तक भी हम लोग बाजार बंद रखें।
देश में बढ़ते कोरोना वायरस के संक्रमण के बाद प्रधानमंत्री जी का भी एक आग्रह पूरे देशवासियों से किया गया कि बाईस तारीख को पूरी तरीके से जनता कर्फ्यू लगाने का काम करें, जिसमें जनता सुबह सात से रात नौ बजे तक अपने घर पर रहे। bhagalpur चैम्बर ऑफ कॉमर्स सहित सभी सामाजिक संस्थानों ने, संगठनों ने मिलकर आज ये निर्णय लिया कि न केवल बाईस मार्च तक बल्कि इसकी अवधि को बढ़ाकर हम लोग चौबीस मार्च तक सभी प्रतिष्ठानों को बंद रखेंगे। और बंद करने के पीछे की वजह यही होगी कि इन दो दिनों में हम लोग सभी लोग मिलकर नगर निगम उसमें अपनी प्रमुखता के साथ भूमिका को अदा करेगा, जिसमें पूरे मार्केट एरिया में हम लोग सभी जगहों पर सैनिटाइज करने का काम करेंगे, फॉगिंग करने का काम करेंगे, ब्लीचिंग का छिड़काव करने का काम करेंगे।
कोरोना वायरस से बचाव और जन जागरूकता फैलाने के लिए bhagalpur नगर निगम सक्रिय हो गया है। शनिवार को नगर निगम सभागार में कोरोना को लेकर उपनगर आयुक्त रीता कुमारी, नगर प्रबंधक रवीश चंद्र वर्मा और नगर मिशन प्रबंधक मृत्युंजय कुमार सिन्हा एवं अमरेंद्र कुमार ने ए एल ओ और सी आर पी सदस्यों के साथ बैठक की। बैठक में सभी सदस्यों को शहर में जन जागरूकता अभियान चलाने का निर्देश दिया गया। बैठक के दौरान नगर प्रबंधक रवीश चंद्र वर्मा ने कहा कि रविवार से नगर निगम क्षेत्र के विभिन्न स्थानों पर शिविर लगाकर जन जागरूकता अभियान चलाया जाएगा। नगर प्रबंधक ने कहा कि नोडल पदाधिकारी रीता कुमारी की देखरेख में अभियान चलेगा। Day N U L M, K L O और सी आर पी महिलाओं की प्रतिनियुक्ति तिलकामांझी चौक, स्टेशन चौक, खलीफाबाग चौक, नगर निगम चौक समेत आधा दर्जन से अधिक स्थानों पर की गई है, जो लोगों को कोरोना वायरस के प्रति जागरूक करेंगी।
ये कोरोना वायरस से बचाव हेतु नगर निगम द्वारा विभिन्न स्तरों पर जागरूकता अभियान चलाई जा रही है। उसी की कड़ी में आज सारे यहाँ सी आर पी एल ओ समूह की सदस्य हैं, इनके द्वारा शहर के मुख्यतः सात चौक चौराहे पर बेसिन के माध्यम से हाथ धोने का कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इसमें लोगों को जागरूक किया जाएगा, अपने हाथ में साफ सफाई कैसे रहें।
अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। महामारी का रूप ले चुके कोरोना वायरस को लेकर डी एम ने जागरूक रहने की कही बात, जनता कर्फ्यू का पालन करने के दिए निर्देश। कोरोना संदिग्धों पर नजर रखने के लिए मायागंज अस्पताल में बढ़ाई गई सुरक्षा, अधीक्षक ने कहा सौ बेड का होगा आइसोलेशन वार्ड। सात सातिर अपराधियों को पुलिस ने किया गिरफ्तार, हथियार हुआ बरामद, सिटी एस पी ने दी जानकारी। सुअरों के बाद पक्षियों के मौत का सिलसिला हुआ शुरू, बर्ड फ्लू की आशंका से सहमे लोग।
और सब्जी की आड़ में शराब की तस्करी करने वाले दो तस्कर चढ़ा पुलिस के हत्थे, भारी मात्रा में विदेशी शराब बरामद। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।